चलिए इस पर्टिकुलरली क्वेश्चन को Solve करने के लिए क्या कर सकते हैं हम। Given below is a schematic, schematic representations of the tDNA regions of a transgene construct and the southern blot analysis is performed. इसमें एक लाइन यहाँ पे मेंशन किया गया है। क्या लाइन है? वो लाइन ये है कि using, using P S T one digested genomic DNA, P S T one digested है of the five independent transgenic lines. कैसा डाइजेस्टेड? पी एस टी वन से डाइजेस्ट करना है आपको, ये दिया हुआ है। फाइव इंडिपेंडेंट ट्रांसजेनिक लाइंस को यूज करते हुए the probe used for hybridization is shown as a black box. यहाँ पे ये जो प्रोब है वो आपको एज अ ब्लैक बॉक्स दिया जा रहा है। इस प्रोब के मद्देनजर देखते हुए आपको देखना है कि based on the above data which of the following portions give the correct list of the single insertional transgenic event. जो सिंगल इंसर्शनल ट्रांसजेनिक इवेंट को बताता है, मल्टीपल नहीं, सिंगल इंसर्शनल ट्रांसजेनिक इवेंट को बताता है। अब ये कैसे पता चल जाएगा कि हमारा जो टी डी एन ए है वो एक ही कॉपी इंसर्ट हुआ है, एक से ज्यादा कॉपी इंसर्ट नहीं हुआ है। ये तो राइट बॉर्डर है और ये लेफ्ट बॉर्डर है। पी एस टी फर्स्ट की दो साइट्स अवेलेबल है यहाँ पे, एक पी एस टी फर्स्ट की साइट्स यहाँ पे अवेलेबल है और एक यहाँ पे अवेलेबल है। ये दो साइट्स जो है वो पी एस टी फर्स्ट की अवेलेबल है, here as well as here. अब इसको हम कैसे यूज कर सकते हैं, कैसे जो है वो, अ, बेसिकली इस क्वेश्चन में अप्लाई कर सकते हैं। तो जीन में जब इन दो साइड्स पे आप डाइजेस्ट करेंगे तो आपके पास एक फ्रेगमेंट इतना जनरेट होगा, एक फ्रेगमेंट इतना होगा और एक छोटा सा फ्रेगमेंट जो है यहाँ पे हो रहा है, ठीक है ना, जिसमें कि इस तरीके से आपके पास पाया जा रहा है। अगर हम जनरली देखे जाए तो हमारे पास दो पी एस टी फर्स्ट है, यानी डाइजेस्ट करने के बाद तीन फ्रेगमेंट जनरेट होने वाले हैं ऑन एन एवरेज, जिनसे प्रोब जो है वो हाइब्रिडाइज कर सकता है। तो इसकी चर्चा करते हुए कि अगर हमें डाइजेस्ट करेगा तो एक फ्रेगमेंट, दो फ्रेगमेंट और तीन फ्रेगमेंट, टू साइट्स, दो रिस्ट्रिक्शन साइट है। अगर हमारे पास दो रिस्ट्रिक्शन साइट्स अवेलेबल हैं, if we have the two restriction sites, then यहां पे जो फ्रेगमेंट्स जनरेट होगा वो कितना होगा, फ्रेगमेंट्स होगा थ्री, ठीक है ना, फ्रेगमेंट्स होगा थ्री, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ रही है। अब ये अनट्रांसफॉर्म्ड में एक ये बैंड मिल रहा है पांच। अब लाइन को जरा चेक करिए, इसमें कितना लाइन मिल रहा है, कितने बैंड्स मिल रहे हैं, एक, दो और तीन। पॉसिबल है क्या ये मिलना? हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। अगर सिंगल एक कॉपी है तो तीन मिल रहा है, सही है, चलेगा।
अगर हम इनकी बात करें बी को, तो बी में भी तीन मिल रहा है, चलेगा। सी में कितने कॉपीज मिल रहे हैं? चार मिल रहे हैं, ये नहीं हो सकता। डी में एक दो तीन चार पांच, पांच मिल रहे हैं, नहीं हो सकता। ई में तीन मिल रहे हैं, एक दो तीन, तो सिर्फ ए बी और ई हो सकता है, सी और डी नहीं हो सकते। तो ए बी ई जो है वो आंसर हो जाएगा। बहुत सीधा सा क्वेश्चन का आंसर था ये। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को परफॉर्म कर सकते थे, ठीक है। जिन्होंने किया अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं किया वो समझ ले कि कैसे हो रहा है। I am Virendra.